Hello learners, welcome back to my YouTube channel and इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ डिस्कस करने वाली हूँ टेक्निक्स ऑफ Material Control या फिर Inventory Control में एबीसी एनालिसिस के बारे में। इससे पहले हम लोग डिस्कस कर चुके हैं टेक्निक में आपका determination of stock levels and economic order quantity को। वो आपको कॉस्ट Accounting की मैंने प्लेलिस्ट बनाई है, उसमें आपको काफ़ी सारी वीडियोस हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट है आप लोगों के लिए, उसमें आपको मिल जाएगी, जिसका लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड किया है और आप प्लेलिस्ट सेक्शन पे जाके और भी आपको काफ़ी सारी यूज़फुल वीडियोस मिल जाएंगी। ठीक है, तो हम डिस्कस करने वाले हैं इस पर्टिकुलर वीडियो में एबीसी एनालिसिस, जिसको हम ऑलवेज बेटर कंट्रोल के नाम से भी जानते हैं। A stands for always better control, ABC stands for always better control. तो हम स्टार्ट करते हैं। देखिए, ABC technique of inventory control is also known as always better control method और प्रोपोर्शनल पार्ट्स वैल्यू एनालिसिस मेथड। आपने ध्यान रखना है इसके अदर नेम को, क्योंकि कई बार अदर नेम पे क्वेश्चन आ जाता है और आप कंफ्यूज हो जाते हैं कि किसके बारे में पूछा गया है। तो आपने एक एक चीज़ को इम्पॉर्टेंट समझना है जब भी आप करते हैं, और इसके प्रॉपर नोट्स भी बनाने हैं। ठीक है, सो देखिए एबीसी टेक्निक जो है Inventory Control की, उसको हम क्या कहते हैं, ऑलवेज बेटर कंट्रोल मेथड या फिर प्रोपोर्शनल पार्ट्स वैल्यू एनालिसिस। यहाँ पे वैल्यू एनालिसिस क्यों है, क्योंकि आप देखेंगे इसमें जो कैटेगरीज बनाई गई हैं ए बी सी, उसमें वैल्यू के अकॉर्डिंग, जो मटेरियल की वैल्यू है उसी के अकॉर्डिंग उस पर कंट्रोल जो है किया जाता है। ठीक है, देखो this technique divides material into three categories. Inventory को हम थ्री कैटेगरीज में डिवाइड करेंगे। हाई प्राइस्ड और value materials items falling in this category are treated as A item. ध्यान रखना, कोई भी प्रोडक्ट है, इन्वेंट्री है हमारा, उसमें जो हाई वैल्यू वाले होंगे वो किस में आएंगे, हमारे ए कैटेगरी में, मीडियम प्राइस वाले बी में, लो प्राइस वाले सी में। यानी कि कैटेगराइजेशन किस पे हो रहा है, on the basis of value. ठीक है, अब इसमें देखेंगे आप आगे, जो हो सकता है जो ए कैटेगरी वाली आइटम्स है उसमें जो नंबर ऑफ इन्वेंट्री है, नंबर ऑफ आइटम्स हैं, वो बहुत ज़्यादा परसेंटेज हो, बट उसमें क्या है, उनकी जो ए सॉरी ए कैटेगरी की मैं बात कर रही हूँ ना, ए कैटेगरी में जो percentage of number of items है वो कम होगा, लेकिन उनकी वैल्यू बहुत ज़्यादा होगी। ठीक है, ए कैटेगरी की अगर मैं बात करूँगी, बी में दोनों मॉडरेट, सी में क्या होगा कि आपकी जो आइटम्स है ना, नंबर ऑफ आइटम्स, वो क्या होंगी हमारी बहुत ज़्यादा होंगी, लेकिन उनकी वैल्यू जो है वो बहुत कम होगी। और हमने वैल्यू के बेसिस पे करना है। देखो, in the first category those items are included on which major portion of total cost of material is spent. ध्यान रखना, हाई वैल्यू है, ज़्यादा पोर्शन उसी पे स्पेंड किया जाता है कॉस्ट का, वो ए कैटेगरी में आएंगी अगर हम सिंपल लैंग्वेज में बात करें। सेकेंड कैटेगरी में वो आएंगी जिनकी मॉडरेट कंजप्शन वैल्यू है, और थर्ड कैटेगरी में वो आएंगी जिनकी लो कंजप्शन वैल्यू है। तो इस टाइप <coughs> सॉरी, सो इस टाइप से जब हम एनालिसिस करते हैं मटेरियल्स का तो इसको हम लोग एबीसी एनालिसिस बोलते हैं। एक चीज़ आपको बतानी है इसमें, ये आपको एक एग्जाम्पल है। देखो, the report of the Indian productivity team on material control in America, Japan and West German gives the following example of ABC analysis. तो ये आपको उनका एग्जाम्पल दिया गया है। देखो, percentage of items, A category की पहले हम बात करें, 8% है ओनली, लेकिन कॉस्ट का परसेंटेज 75% है, यानी कि हाई हो गया ये, तभी इसको ए कैटेगरी में रखा हुआ है। देखो, नंबर ऑफ आइटम्स कम है ए में, परसेंटेज ऑफ आइटम्स क्या है, कम है, बट हमने वैल्यू देखनी है, वैल्यू का प्रोपोर्शन बहुत ज़्यादा है, तो वो ए कैटेगरी में। बी में देखिए परसेंटेज ऑफ आइटम्स 25% है और कॉस्ट का 20% है। सी में देखिए कि परसेंटेज ऑफ आइटम्स तो बहुत ज़्यादा है, नंबर ऑफ आइटम्स, बट उनका जो कॉस्ट है वो बहुत कम है, तो सी कैटेगरी में आ गया। यानी कि यहाँ पे आप देखिए जो हाई कॉस्ट वाली है वो ए में, बी वाली मॉडरेट, सी वाली बहुत कम, ठीक है। अब एक चीज़ ध्यान रखना, यहाँ पे आपको ग्राफ के थ्रू शो हो रहा होगा, नीचे हमने एक्स एक्सिस पे परसेंटेज ऑफ आइटम्स दिखाया है, यहाँ परसेंटेज ऑफ कॉस्ट। तो ए आइटम्स ये हो गई यहाँ पे, B items this one, C this one, और यहाँ नीचे क्या है हमारा परसेंटेज ऑफ आइटम्स, ठीक है। अब एक चीज़ ध्यान रखना, ये परसेंटेज जो है ऐसे फिक्स नहीं होता है, परसेंटेज आपका अलग भी हो सकता है, ऐसा नहीं है ये फिक्स है। मैं आपको एक और पिक्चर दिखाऊंगी, उसमें अलग परसेंटेज है, मतलब इसके आसपास होता है। बट मेन चीज़ जो आपने ध्यान रखनी है, ए कैटेगरी में हाई वैल्यू वाली, बी में मॉडरेट और सी में कम वैल्यू वाली को रखा जाता है फॉर कंट्रोल पर्पज़। अब ये सबसे इंपॉर्टेंट है आप लोगों के लिए कि क्या होती है ए कैटेगरी की फीचर्स क्या है, हम उस पर कैसे कंट्रोल करते हैं। देखो ए आइटम्स कौन सी थी, 75% ऑफ वैल्यू, जो अभी आपको रिपोर्ट दिखाई उसके अकॉर्डिंग बता रही हूँ, और टोटल क्वांटिटी का ओनली 8% है। इस पे बहुत ज़्यादा स्ट्रिक्ट कंट्रोल हम रखते हैं। रीज़न, क्योंकि यहाँ पे हाई वैल्यू, हमारी हाई कॉस्ट इन्वॉल्व है। बी आइटम्स जो अभी बताया था 20% ऑफ वैल्यू बट 25% ऑफ क्वांटिटी, इसमें हम मॉडरेट कंट्रोल करते हैं और सी कैटेगरी में लूज कंट्रोल करते हैं। तो सबसे ज़्यादा जो हाई वैल्यू वाली है वो ए आइटम्स होती हैं, जिन पे हम काफ़ी स्ट्रिक्ट कंट्रोल रखते हैं। अब स्ट्रिक्ट कंट्रोल रखते हैं तो हमें मैक्सिमम फॉलोअप भी चाहिए इसका, हमें ज़्यादा देखना पड़ता है इसको। बी आइटम्स में पीरियोडिक, ठीक है, थोड़े थोड़े टाइम बाद, और सी में ओनली एक्सेप्शनल केसेस में हम फॉलोअप करते हैं, ठीक है। तो ए आइटम्स का ध्यान कौन रखेगा, टॉप मैनेजमेंट, बी का मिडल मैनेजमेंट, सी का लोअर लेवल मैनेजमेंट। अब एनालिसिस, रिगरस वैल्यू एनालिसिस, यानी कि बहुत ज़्यादा केयरफुल होकर वैल्यू एनालिसिस किया जाता है, यहाँ पे मॉडरेट और यहाँ पे मिनिमम, ठीक है। ये बहुत इंपॉर्टेंट फीचर्स हैं आपके एबीसी एनालिसिस के, ठीक है। ये वाली स्लाइड का बहुत अच्छे से आपने नोट्स बनाने हैं।
अब आपको ये एक फिगर देखिए आप ध्यान से, मैंने आपको बताया वो परसेंटेज फिक्स नहीं था, ये पिरामिड की फॉर्म में है। ये वाला पिरामिड दिखा रहा है नंबर ऑफ इन्वेंट्री प्रोडक्ट्स, ये दिखा रहा है उनकी वैल्यू। अब आप ए कैटेगरी में देखिए, फर्स्ट वाले में ए में देखो नंबर ऑफ आइटम्स तो सिर्फ टेन परसेंट है, बहुत कम है, बट वैल्यू सेवेंटी परसेंट है, हो गया ना ज़्यादा, तो ए कैटेगरी में आ गया। बी वाले में ट्वेंटी परसेंट है only number of inventory products, but उसकी जो वैल्यू है वो भी ट्वेंटी परसेंट ही हो गई, मॉडरेट हो गया यहाँ। सी वाले में देखो नंबर ऑफ आइटम्स तो बहुत हैं, बट उसकी वैल्यू ओनली टेन परसेंट है, तो ये हमारी यहाँ पे जो है, यहाँ पे ए नहीं आएगा, यहाँ पे सी आएगा, इसको आप करेक्ट कर लेना, ये सी कैटेगरी है, ठीक है, ओके। आई होप आपको ये अच्छे से क्लियर होगा। ये वाली फिगर एक और है, देखो यहाँ पे नंबर ऑफ आइटम्स हैं, ये वैल्यू है, आपको इन्वेस्टमेंट जितना किया हुआ है वैल्यू के बेसिस पे, ठीक है। ए में सेवेंटी परसेंट है, बी में ट्वेंटी परसेंट है और सी में टेन परसेंट है। ये चीज़ आपको बताई है मैंने अभी। कि एडवांटेजेस क्या हैं। एडवांटेजेस फर्स्ट है बेटर कंट्रोल ओवर इन्वेंट्री। देखो जो एबीसी एनालिसिस है सिस्टम, वो फोकस करता है किस पे, हाई प्रायोरिटी प्रोडक्ट्स, यानी कि जो ए वाले हैं ना उन पे बहुत ज़्यादा, जिस पे हाई वैल्यू हमारी इन्वॉल्व है, हाई इन्वेस्टमेंट है, उस पे ज़्यादा ध्यान दिया जाता है। तो स्ट्रिक्ट कंट्रोल होता है, जिसकी वजह से वेस्टेज मिनिमा-, मिनिमाइज होती है और जो मिसयूज़ है वो कम होता है, तो बेटर कंट्रोल हो पाता है। Provide up to date information, ये हमें इंफॉर्मेशन अप टू डेट देता है क्योंकि आपका मैक्सिमम फॉलोअप किया जाता है फर्स्ट कैटेगरी की आइटम्स का, क्या क्वांटिटी है, क्या वैल्यू है, तभी तो आप उसको ए बी सी में कैटेगराइज कर पाते हो, ठीक है। तो डिसीजन मेकिंग में मैनेजमेंट की हेल्प करता है। सेव्स कॉस्ट, अब आप देखो स्ट्रिक्ट कंट्रोल और वेस्टेज हमारी कम हो जाती है, जिसकी वजह से इन्वेंट्री कॉस्ट रिड्यूस हो जाती है। Materials that falls in group A और high valued products are purchased in less volume, मैंने आपको पहले ही बताया इनकी क्वांटिटी कम होती है, ठीक है, जिससे आपकी मटेरियल परचेज, हैंडलिंग और स्टोरेज कॉस्ट जो होती है वो भी क्या हो जाती है, कम हो जाती है। और एक और एडवांटेज है मैनेजमेंट बाय एक्सेप्शन। देखो मैनेजमेंट बाय एक्सेप्शन आपने सुना होगा कि जो बहुत इंपॉर्टेंट एरियाज़ हैं उसी पे टॉप मैनेजमेंट ध्यान देगी, ठीक है, जहाँ पे प्रॉब्लम आ रही है टॉप जो बहुत काफ़ी इंपॉर्टेंट एरिया है, तो यहाँ पे ए कैटेगरी पे टॉप मैनेजमेंट ध्यान देती है। तो मैनेजमेंट बाय एक्सेप्शन भी पॉसिबल है, ये नहीं है कि मैनेजमेंट को हर एक चीज़ पे, मतलब टॉप मैनेजमेंट को हर एक चीज़ पे ध्यान देना पड़ेगा, क्योंकि उनको और भी काफ़ी इंपॉर्टेंट डिसीजन लेने पड़ते हैं। अब हम बात करते हैं डिसएडवांटेज की, कॉम्प्लेक्स एंड टाइम कंज्यूमिंग। देखो it is very complicated task to categorize materials in different groups. यहाँ पे अलग ऐसे हमें लग रहा है कि हम ए बी सी में डिवाइड कर देंगे और हो गया हमारा एनालिसिस। नो, ये काफ़ी एक कॉम्प्लेक्स और टाइम कंज्यूमिंग टास्क हो जाता है।
क्योंकि हमें लार्ज ग्रुप ऑफ इन्वेंट्री को एक तीन कैटेगरीज में डिवाइड करना है, ठीक है। अब एक इसका डिसएडवांटेज ये है कि एक स्टैटिक है नेचर में, क्यों? क्योंकि जो वैल्यू ऑफ मटेरियल्स में change according to the market trend. हम देख रहे हो, हमने क्या होता है कि ये तो नहीं है कि फिक्स रहेगी वैल्यू, वो चेंज होती रहती है। It means category A product में मूव टू बी, यानी कि हो सकता है ए वालों की वैल्यू कम हो जाए और वो बी कैटेगरी में मूव कर जाए, सी वाले ए में जा सकते हैं, ठीक है, अगर मार्केट वैल्यू चेंज हो रही है। लेकिन इसमें एबीसी इन्वेंट्री सिस्टम आउटडेटेड बन जाता है क्योंकि इसमें थोड़ा डायनामिक कम है ये, ठीक है। Not suitable for small business, जो एबीसी एनालिसिस है वो स्मॉल बिजनेस हाउसेस के लिए ज़्यादा सुटेबल नहीं है क्योंकि इसमें क्योंकि इसमें लार्ज वॉल्यूम ऑफ इन्वेंट्रीज चाहिए हमें, ठीक है, और ऐसे मटेरियल के लिए भी हम एप्लीकेबल नहीं कर सकते जिसको हम स्टैंडर्डाइज नहीं कर सकते। स्टैंडर्डाइजेशन ऑफ मटेरियल होना ज़रूरी है अगर हमने एबीसी एनालिसिस करना है, और स्मॉल बिजनेस हाउसेस के लिए भी ज़्यादा सुटेबल नहीं है, ठीक है। उसके बाद है बेस्ड ऑन वैल्यू। आपने देखा यहाँ पे हमने जो है कैटेगराइजेशन जो किया है वो वैल्यू के बेसिस पे किया है, जो काफ़ी अदर इंपॉर्टेंट फैक्टर्स भी होते हैं जो हमें इन्वेंट्री कंट्रोल में ध्यान रखने होते हैं, उस पर हमने फोकस नहीं किया, ठीक है। तो ये आपके जो है मैंने आपको डिटेल में और काफ़ी इजी लैंग्वेज में एबीसी एनालिसिस करवा दिया है। अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम हो तो आप पूछ सकते हो, ठीक है। Thank you so much. और अगर अभी तक आपने जो है इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है देन डू सब्सक्राइब और बेल आइकन प्रेस कर देना ताकि आपको अपकमिंग वीडियोस की टाइमली नोटिफिकेशन मिल सके। Okay, keep learning and keep sharing.